दो लोग मिलते हैं और एक दूसरे से प्यार करते हैं पर इसके बाद हमारा मेन कैरेक्टर उस लड़की की दो सिस्टर्स और ब्रदर की फियान से इन सब के साथ एक साथ अफेर करता है यह सब वो क्यों कर रहा था और इसका अंद क्या है यह हम आज के हमारे मुवी अबावड के साथ दिखती है इसका नाम था साइमन और वो एक स्टाइन अप कमीडियन था पर लुसी को अब वो अच्छा नहीं लगता लुसी को मनाने के लिए आज उसने उसे बुलाया था पर उसे कुछ भी फरक नहीं पड़ता लुसी ने अपनी सिस्टर लॉरा को भी उसके साथ यहां से निकलने के बाद लॉरा लुसी से पुछ तिया तो मैंसा करती क्यूं हो हर एक लडगे को इसी तरिके से तुम ठीट करती हो लुसी कहती कि मेरा इंट्रेस्टी चला जाता है उसे लडगे में कुछ अलग कॉलिटी चाहिए लॉरा किसी भी लडगे को डेट नहीं कर तो लुसी वंडर करती कि एक्चुल में इतना शाह हो भी सकता है वो कभी भी एडम की तरह लड़कों को डेट नहीं करती उसने एडम को ओर लिया और एडम को भी लुसी अच्छी लगी थी जाते जाते एडम उसे डेट के लिए पूछ लेता है लुसी भी इसके लिए हां कहत है उसे उसके लिए कुछ अलग सा ही फील हो रहा था अगली दिन एडम कॉल करने वाला है तो इस बात के लिए हो बहुत ही एक्साइड़ हो के वो गयता है कि आज शाह में तुम्हें मेरी कार में पिक अप करूंगा एडम ने उसे अपनी जैकवार में पिक अप किया जो उस है यह तुम्हारी तरह नहीं है लुसी ने कहा कि जरा चेंज अच्छा होता है अगली सीन में लुसी का ब्रदर डेविड उसे कह रहा था कि मेरी गल्फरेंड मेरे साथ इंटिमेट ही नहीं होती है वो शादी हो जाने तक वेट करना चाहती है उसे लगता है कि गल्फरेंड के बारे में बात कर रही थी तो उसकी सिस्टर ने पूछा क्या तुम उसके प्यार में पढ़ रही हो लुसी को अब तक पता नहीं है पर यह फिलिंग उसे बहुत अच्छी लगती है रात में दोनों हैंग आउट कर रहे थे तो एडम ने कहा तुम जब चाहो तुम जब कमफ वो पता नहीं रहा था तो लुसी की मदर यह उसे बता देती है एक्च्छल में जो गाड़ी एडम के पास है ये गाड़ी एडम की मदर को बहुत अच्छी लगती थी पर उनके पास उतने पैसे नहीं थे एडम के फादर हमेशा कहते थे थे कि एक दिन वो उसके लिए बहुत अच्छे से घुल मिल चुका था उसकी सिस्टर एलिस को बेबी सीटर की जरुवत थी तो एडम भी उसके बेबी का ख्याल रखने के लिए रेडी था एक दिन रेस्टरांट में फिर से लुसी से मिलने के लिए उसका एक्स बॉइफरेंड साइमन आ जाता है उसे कहता ह कॉन्फिडन्स इस तरीकी की कॉलिटीज एडम में कुछ भी नहीं है पर फिर भी उसके प्यार में पढ़ रही है ये बात अभी अभी उसे रियलाइस हुए कि वो एडम से प्यार करने लग गई है नेक सीन में अपने फ्रेंड से बात कर रही थी कहती कि एडम को मैंने पू हमारी फैमिली को इन्वाइट किया था डिनर के वक्त तो गाना गाती है और गाने की बाद उसने एडम को सब के सामने प्रपोस कर दिया एडम इसके लिए हा कहता है और सब लोग उनके लिए बहुत खुश थे है इसके बाद मूवी फ्लैश बैक में चली जाती है एडम से मिलता है उसका नाम जानने के बाद उसने का कि लौरा नाम की मेरी फेवरेट मूवी है एक पोएम है जो भी मुझे बहुत अच्छी लगती और उसका नाम भी लौरा ही है इस पोएम के बार में लौरा जानती थी और उसकर पर अपनी थीसिस वो लिख रही थी एडम ने उसे पोएम बोल कर पता है और उस वज़े से वह बहुत ही इंप्रेस्ट हो गई थी अगली दिन लॉरा जब लाइवरेरी में गई तो एडम भी वहाँ उसी पोएम को ढूनने के लिए गया हुआ था उसे दिखकर वह बहुत ही सप्राइस थी अचानक से एडम ज़रा डिस्ट है और उसी वज़े से वह चले गए थे लॉरा कहती कि इसमें तुम्हारा कोई भी फॉल्ट नहीं है एडम कहता है कि जब भी मुझे किसी के लिए भी फिलिंग्स आती है तो हमेशा मुझे ऐसा ही लगता है कि मेरा ही कुछ फॉल्ट है और लोग मुझे छोड़कर चले नहीं है यहाँ पर वो ज़रा डरी हुई थी वो भी अब एडम को लाइक कर दिया उसे एक बुक दिखी और लगा कि एडम को बहुत अच्छी लगी कि तो उसके लिए बाई कर लेती है इस बुक के ऊपर वो एक मैसेज लिखना चाहती थी पर वो बहुत ही ज़ादा कन्फि लॉरा अपने फ्रेंड के साथ थी दूसे कहती है कि तुम मुझे जॉइन कर सकते हो पर एडम वहाँ से चला जाता है रात में लॉरा अपने एक फ्रेंड को लेकर प्ले देखने के लिए वहाँ बर भी एडम आया हुआ था थोड़ी दर में बीज में से एडम उठकर चला लॉरा उसके पीछे बागे पर कहीं भी उसे नहीं मिलता उसकी फ्रेंड आकरों से बुछती कि क्या सब कुछ ठीक है क्या तुम में प्ले अच्छा नहीं लगा लॉरा कहती कि एक वीग हो चुका मैं कोई भी काम नहीं कर पा रहे हमेशा मैं एडम के बारे में सोचती रहती जो भी चीजे में लिखती हो परती हो सब कुछ फील करवाती हो अगली दिन वो अपनी सिस्टर के साथ शॉपिंग के लाए इसके लेटर पर उसने एडम को देखा एडम उसे देखकर कहता है कि मैं नीचे आता हूँ लॉरा ने उसका वेट किया पर वो नीचे आता ही नहीं वो डिस्टब होकर हर जगा पर उसे ढूणने लगे पर उसे मिलता है नहीं इस सारी बात उसकी सिस्टर एलिस ने नोटिस की एलिस उसे पूछती है तुम और एडम जब मिलते हो तो किस बारे में बात करते हो क्या तुम एक दूसरे से बहुत एट्रेक्टेड हो लॉरा कहत कि लुसी तुम्हारे बारे में बात कर रही थी तुम्हें उसे कॉल करना चाहिए वो तुम्हें मिस कर दिया साइमन को सुनकर बहुत अच्छा लगा रात में लॉरा एडम से मिलने के लिए जा रही थी तो लुसी कहती है कि तुम कहा पर जा रही हो इस बात पर लॉरा उसे मिलना नहीं जाते हैं, एडम कहता है कि मैं एकी चीज़ चाहता हूँ अभी क्या भी तुमसे मिलना, वो फिर उसके घर पर आके, उसे उसकी बूक देती है लॉरा न आडम से पूचा कि क्या तुम मुझे इग्नॉर कर रहे हो, एडम कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है मैं मेरी feelings को control करने की कोशिश कर रहा हूँ पर यह मुझसे हो नहीं रहा है कल रात जब मैं Lucy के साथ था तो तुम्हारी बारे में सोच रहा था इसके बाद दुनों intimate हो जाते हैं इनका हमेशा एक दूसरे से मिलना जुलना start हो गया था एक दिन Adam जब Lucy को trip पर लिखा जा रहा था तो लॉरा ने उसे देख लिया Adam कहता है कि मैं खुद के लिए नहीं कर रहा है मुझे करना पड़ रहा है Lucy के आख पर पट्टी थी तो वहाँ पर भी उसे kiss करता है इसके बाद हमें directly restaurant का scene दिखाय जाता है जिसमें Lucy ने Adam को शादी के लिए पूछ लिया यहाँ पर भी Adam लॉरा के साथ flirt कर रहा था पर जब Lucy उसे पूछ लेती है तो उसके बाद उसे हा कह देता है इस बाद से लॉरा बहुत ज़्यादा हर्ट हो गई थी अगली दिन उसे मिलने के लिए तो लॉरा बहुत गुसा थी Adam कहता कि सबके सावने मुझे हाई बोलना इसी वज़े से मैंने किसी को कुछ भी बताया नहीं है हमारे बीच में जो रिलेशनशिप है यह शादी के बाद नहीं रहती है यह पैशन हमें कहीं भी नहीं मिलेगा इसके बाद यह दोनों फिर से इंटिमेट हो गए लॉरा को आडम के साथ बहुत अच्छा लग रहा था इसके बाद हम फिर से उसी फ्लैश बैक में जाते है जब लुसी से मिलने के लिए अडम फर्स टाइम उसके घर पर आया था आज कल लुसी का ब्रदर डेवीड जार डिस्टर्ब है क्योंकि उसकी गर्फरेंड उसे कुछ भी भाव नहीं देती है उसके साथ इंटिमेट रि पान नहीं रही थी जैसे जैसे लुसी और एडम की रिलेशन्शिप आगे बड़ी वैसे डेविड अपनी गल्फरेंड से बात करता था वो गहता था कि एडम लुसी को एक जगा पर लेकर गया था उनका विकेंड बहुत अच्छा था ये सब चीज़े अपनी गल्फरेंड करने वाला लड़का बहुत अच्छा लगता है एक दिन डारेक्टली तुम्हें उसे अप्रोच करना चाहिए ये सब कैसे करना है साइमन को समझ में आनी रहा था एडम कहता है कि तुम वरी मत करो रात के लिए हम डिनर प्लान करते हैं डिनर के वक्त एडम उनके घर पर आय होएगा और कैरन फिर डेवीड के पास आकर सो जाएगी परिशा कुछ भी हुआ ही नहीं कैरन खुद काउज पर सोगे और एडम डेवीड के पास आ क्या डेवीड को बहुत बुरा लग रहा था एडम कहता है कि तुम में कोई भी कमी नहीं है ये उसका ही फॉल्ट है जो त जाता है अगली दिन एडम घर से निकला तो कैरन बहुत खुश थी वह डेवीड से कहती कि कर रात हम तुमारी बारे में बात कर रहे थे वह डेवीड को रिजाने की कोशिश करते हैं इसके बाद उदोने इंटिमेट हो गया एडम ने जो बेकिया इसके लिए बहुत खुश था वो जीम की स्विमिंग पूल में लूसी को देखता है उसे लगा कि वो एडम के साथ है पर लूसी अपने एस बॉइफरेंड के साथ थे और दोनों किस कर रहे थे इसके बाद हम फिर से फ्लैश बैक में जाते है लूसी की सिस्टर एलिस और उसके हजबन डिविड में हम की कार थी वो जब छोटा था तो उसी कार में उसके बैरन्स का एक्सिडंट हो गया था जब बड़ा होने पर उसके पास कुछ पैसे आए तो सारे पैसों से उसने उसे रिन्यू कर दिया जैसे के हम देख सकते है एडम हर एक परसन को अलग-अलग स्टोरी बताता है इस स्ट सारे में जानना चाहती थी एडम उसे बात करने के हमेशा कोशिश करता था एक रात तो दोनों पार्टी में मिले एडम कहता है कि उस दिन तुमने मुझे मुझे में इंट्रेस्टेट हो मुझे तुम बहुत एट्रेक्टिव लगती हो क्या हम दोनों अकेले में मिल सकते हैं ये दोनों करीब आ गए और एक दूसरे को किस करने लग गया एलिस अचानक से रियलाइस करती कि ये सब बहुत गलत है और उसने उसे मना कर दिया जब लुसी ने एडम का प्रपोस किया तो एलिस को भी बुरा लगा था वो उने फिलिंस को कंट्रोल नहीं कर पाई और एक दि सिक्रेट्स है मदर कहती कि इस वर्ड में बहुत सारे बोरिंग आदमी है अगर एडम उनमें से नहीं तो लुसी का अच्छा लग की है इसके बाद हमें डारेक्ली वेडिंग डे दिखाया जाता है लुसी को मनाने के लिए उसका एक्स बॉइफरेंड साइमन उसके घर पर लूसी एलेस को से भगाने के लिए कहती इसके बाद लूसी डिस्टर्ब हो गई थी और लॉरा और एलेस को बुला करें लुछ से गलती हो गए मने साइमन के साथ एडम पर चीट किया मुझे सब बात एडम को बता देनी चाहिए लुरा और एलीजी इन दोनों से समझाय सच बोलने से कुछ भी अच्छा होने नहीं वाला क्योंकि वो अपना खुद का सच छुपाना चाहती थी वो कहती कि अगर तुमने बात छुपाए तो सब लोग बहुत खुश रहेंगे तुम आगे कि अपनी लाइफ एडम के साथ बिताना चाहती हो यही जीज इंपोर्टन्ट ह यह सब बात लुसी ने दो मान ली थी एलिस फिर एडम से मिलने के लिए आयी उससे कहती कि क्या तुम अभी लौरा के साथ अफेर करे हो एडम ने कहा कि वो भी चल रहा है Alice पुछती कि क्या तुम अब भी मुझ में इंट्रेस्टेड हो Adam इसके लिए हा कहता है Alice ने कहा कि तुम यह सब करते क्यों Adam ने कहा कि लोगों को लगेगा कि मैं किसी से रिवेंज लेने के लिए यह सब कह रहा हूँ पर इसा कुछ भी नहीं है जब भी मैं लोगों से मिलता हो तो हमेशा मुझ से वो कुछ ना कुछ तो चाहते है उन्होंने मेरे बारे में माइंड में एक स्टोरी क्रेट की होती है मैं सिर्व उसी का कैरेक्टर प्ले करता हो वो भी खुछ होते है और मैं भी खुछ होता हो फिर एलिस और वो भी इंटिमेट हो गए एलिस ने पुछा कि तुम अब क्या करोगे एडम ने कहा कि अब मैं शादी के लिए रेडियो हो रहा हूँ शादी के लिए लूसी एडम को अप्रोच कर रही थी पर उसे यह सब गलत लगता है एडम भी उसके पीछी पीचा है पुछता है कि क्या तुम मुझे शादी नहीं करना चाहती है लूसी ने कहा कि एक चीज है जो मैं तुमें बताना चाहती हूँ एडम ने कहा कि तुमें मुझे खुछ भी बताने के जरूरत नहीं है मैं तुम पर हमेशा trust करूँगा हर एक आदमी की कुछ ना को secrets होते है वो action क्या लेगा ये बहुत important है वो दोनों एक दूसरे से शादी करना चाहते थे और वो fix था Lucy इस तरीके से Adam का trust देखकर impressed हो गई थे ये दोनों फिर खुशी-खुशी शादी कर लेते है इसी के साथ ये movie एंडो जाती है एडम हमेशा लोगों के सामने pretend करकर जिन्दगी का मज़ा लेता है पर उसका Lucy से प्यार भी कम नहीं है उससे और शादी कर लेता है अगर आपको explanation अचा लगा तो प्लीज इसे like और comment ज़रू कर दीजेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका ख्यायल रखिया